जैसे कि दोस्तों आज के दिन हमने आप सभी को यहाँ पे मारुति का 10,600 का कॉल दिया था, जो कि आपको 142 के लेवल पर। तो जैसे ही दोस्तों हमारा यहाँ पे लेवल एक्टिवेट होता है तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे कितने अच्छे टारगेट्स देखने को मिले हैं। तो अगर आप देखेंगे दोस्तों तो आपको 167 तक के ईजिली टारगेट्स देखने को मिले हैं। अगर दोस्तों आप हमारे फ्री वाले ग्रुप में ज्वाइन होते एंड आपने यहाँ पर टू लॉट्स भी बाय किए होते तो आपको ईजिली 5000 का प्रॉफिट हो गया होता, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पे, जिसका कोई भी चार्जेस नहीं था। तो अभी आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं? Power of setups ये हमारा प्रोफेशनल चैनल है जिसको जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। हेलो ट्रेडर्स, मैं विद्या सागर, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए देखते हैं कल के दिन हमें बैंक निफ्टी एंड निफ्टी में किस तरह के मोमेंटम्स देखने को मिल सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों अभी हमने यहाँ पे बैंक निफ्टी का पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन कर लिया है। तो मैंने दोस्तों आपको कल की वीडियो में क्या बताया था कि हमें यहाँ से एक 46,300 से एक रिजेक्शन देखने को मिला है। तो that's mean क्या है, बायर्स अपसाइड की तरफ जाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं एंड कर रहे हैं तो यहाँ पे स्ट्रांगली बायर नहीं आ रहे हैं। तो मैंने आप सभी को कहा था यहाँ पे आप बाइंग के लिए रेडी नहीं होंगे, आपको यहाँ पे सेलिंग का सेटअप फाइंड आउट करना है, तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया होता। देखिए क्योंकि मैंने आपको कहा था कि मार्केट ने यहाँ पे एक रेंज को बनाया है, तो ये जो रेंज है दोस्तों यहाँ पे मैंने कहा था कि मार्केट अभी टाइम बिताने वाला है एंड उसके बाद फिर यहाँ पे आपको सेलिंग देखने को मिलेगा। तो जैसे ही दोस्तों यहाँ पे ये फिफ्टीन मिनट की रेड कैंडल मिली थी, मैंने आप सभी को कहा था कि फोर्टी सिक्स थाउजेंड फिफ्टी के लेवल के नीचे एक 15 मिनट की कैंडल क्लोज होनी चाहिए एंड आप उसके नीचे यहाँ पे एंट्री बना सकते हैं और उसी कैंडल के ऊपर एसएल आपको लगाना है, उससे ज़्यादा बड़ा एसएल लगाने की जरूरत नहीं है। और आपको दोस्तों इजीली वन रेशियो टू तक के टारगेट्स देखने को मिले, जो कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे forty five thousand nine hundred तक के आपको इजीली टारगेट्स देखने को मिले होंगे। चलिए अब हम देखते हैं कि कल के दिन हम कहां पर बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं। देखिए दोस्तों जिस तरह से यहाँ पे मार्केट ने एक रेंज को बनाया, ठीक है, तो आप सभी को पता है दोस्तों कि मार्केट जब भी एक रेंज को बनाता है तो रेंज का हमें वन रेशियो वन और वन रेशियो टू तक के टारगेट्स देखने को मिलते हैं। तो मींस यहाँ पे रेंज का ब्रेकडाउन हुआ है और इस रेंज के ब्रेकडाउन होने के बाद क्या है दोस्तों, यहाँ पे आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट आपको 200 से 250 पॉइंट की एक ही रेंज है। तो इस रेंज का हमें at least one ratio one means आपको यहाँ पे 45,700 तक के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। लेकिन लेकिन दोस्तों आपको उसके लिए यहाँ पे क्या है, लेवल्स को फॉलो करना होगा। जो मैं लेवल्स आपको बता रहा हूँ आप उनको यहाँ पे मार्क कर लीजिएगा। तो ये जो दोस्तों हमारा एक रेंज बना हुआ है, इस रेंज को क्या करना है, मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे गैप ओपन हो जाता है छियालीस हजार पचास के आसपास, तो आपको क्या करना है, तो दोस्तों आपको इमीडिएटली यहाँ पे बाइंग और सेलिंग नहीं करना है, फिर से मार्केट आपको इस रेंज में फंसाने वाला है। और यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान देना है कि 46,000 के नीचे जब मार्केट क्लोजिंग देगा, एक 15 मिनट की कैंडल क्लोजिंग होनी चाहिए, उससे पहले आपको यहाँ पे कोई सेलिंग की पोजीशंस को नहीं बनाना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे 15 मिनट की कैंडल एक रेड बनती है, आप उसके नीचे ईजिली यहाँ पे सेलिंग की पोजीशंस को बना सकते हैं और आपको इसके ऊपर ही दोस्तों ऐसा लगाना है, उससे ज़्यादा बड़ा एसएल यहाँ पे लगाने की जरूरत नहीं है। और आपको दोस्तों पहला टारगेट आप यहाँ पे देख पाएंगे forty five thousand 800 और दोस्तों सेकंड टारगेट आपको 45,700 तक के देखने को मिल सकते हैं। अगर दोस्तों हम बात करें कि मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है तो फ्लैट ओपन होने के केस में हमें क्या करना है दोस्तों, जैसे ही ये यहाँ पे फ्लैट ओपन होगा और 45,900 का लेवल क्रॉस करता है, यहाँ पे 15 मिनट की कैंडल क्लोज होनी चाहिए एंड आप उसके नीचे सेम यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं और सेम इस कैंडल के ऊपर आप यहाँ पे एसएल लगा सकते हैं, उससे ज़्यादा बड़ा एसएल नहीं लेना है। और आपको पहला टारगेट दोस्तों 45,800 और 45,700 तक के इजीली टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे 45,800 के आसपास गैप डाउन ओपन होता है तो आपको क्या करना है, तो आपको दोस्तों यहाँ पे इमीडिएटली सेलिंग की पोजीशंस को नहीं बनाना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे लॉजिक को समझिए, आज के दिन यहाँ पे कुछ बायर और सेलर अपनी पोजीशंस को होल्ड करके गए होंगे, तो जिन भी सेलर को यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा होगा वो अपने प्रॉफिट को बुक करेंगे और फिर मार्केट यहाँ पे अपसाइड की तरफ जाने लगेगा। तो जैसे ही दोस्तों मार्केट यहाँ पे 45,900 और 950 के आसपास आता है तो आपको यहाँ पे एक 15 मिनट की रेड कैंडल देखनी है और इसके नीचे आपको यहाँ पे एंट्री बनाना है और आपको इमीडिएटली दोस्तों यहाँ पे वन रेशियो टू और वन रेशियो थ्री तक के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। क्यों, क्योंकि दोस्तों देखिए ये यहाँ पे क्या है, ये लेवल आपका रेजिस्टेंस जोन का काम करेगा और इसके नीचे फिर आप सभी को सेलिंग आराम से देखने को मिल सकती है। एंड दोस्तों अगर इसके ऊपर जाता है 46,050 के आसपास तो आप यहाँ पे एसएल लगा सकते हैं, उससे ज़्यादा बड़ा एसएल यहाँ पे लगाने की जरूरत नहीं है। तो चलिए दोस्तों अभी हम देखते हैं निफ्टी में हमें किस तरह का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो जैसे कि दोस्तों अभी हमने यहाँ पे निफ्टी का चार्ट ओपन कर लिया है जिसमें हमने 15 मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ किया है। आप देख सकते हैं दोस्तों जो यहाँ पे एक लास्ट टाइम जो हमें रिजेक्शन देखने को मिला था, हमने इस टॉपिक के ऊपर ऑलरेडी इन डिटेल में वीडियो बनाई थी कि आपको यहाँ पे सेलिंग देखने को मिली है, जो कि एक यहाँ पे बायर्स के लिए बिल्कुल भी अच्छा साइन नहीं है। इस रेंज का जैसे ही ब्रेकडाउन हुआ है आप यहाँ पे देखेंगे एक आपको क्विक मोमेंटम मिला है। उससे पहले मार्केट ने पूरे दिन यहाँ पे सिर्फ प्रीमियम डीके किया है और ज़्यादा कहीं पे ना कॉल बायर ना तो पुट बायर को पैसा बनाने दिया है। यहाँ पे लास्ट में तीन बजे के आसपास आपको एक अच्छी खासी यहाँ पे मोमेंटम देखने को मिली है, जो कि डाउन साइड की मोमेंटम हुई है। अभी देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, अभी ये मार्केट जो क्लोजिंग हुआ है बीस हज़ार एक सौ बीस या एक सौ पच्चीस के आसपास इसने क्लोजिंग दी है। तो अगर दोस्तों हम इस जोन की बात करें तो इस जोन के यहाँ पे नीचे तो अभी थोड़ा सा मोमेंटम बाकी है, क्योंकि अगर मार्केट देखिए इसके इस जोन के नीचे यहाँ पे मोमेंटम देने लगेगा तो फिर आपको यहाँ पे एक डाउन साइड का काफ़ी अच्छा खासा मोमेंटम आपको बीस हज़ार तक के फिर आप सभी को टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पे लेवल्स को जरूर फॉलो करना है। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे बीस हज़ार एक सौ पचास के आसपास गैप अप ओपन होता है तो आपको क्या करना है, तो आपको दोस्तों इमीडिएटली ना, ना तो यहाँ पे कॉल बाय करना है ना तो आपको यहाँ पे पुट बाय करना है, क्योंकि दोस्तों ये अभी ऑलरेडी एक रेंज पर है। और दोस्तों जैसे ही ये बीस हज़ार एक सौ 20 का लेवल आएगा तो आप यहाँ पे दोस्तों बिंदास होकर एक सेलिंग की पोजीशंस को बना सकते हैं। और आपको दोस्तों पहला टारगेट यहाँ पे बीस, बीस हज़ार पचास और आपको दोस्तों यहाँ पे बीस हज़ार तक के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं, जो कि डाउन साइड की तरफ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर भी आपको एक रेंज बनते हुए दिख रही है, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं तो सत्तर से अस्सी पॉइंट की एक रेंज है और आपको दोस्तों यहाँ तक के फिर ईजिली वन रेशियो वन और वन रेशियो टू तक के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है बीस हज़ार एक सौ पच्चीस, एक सौ तीस के आसपास, तो आपको क्या करना है, तो आपको दोस्तों इमीडिएटली यहाँ पे सेलिंग की पोजीशंस को नहीं बनाना है। तो जैसे ही दोस्तों मार्केट यहाँ पे बीस हज़ार एक सौ दस का लेवल क्रॉस करेगा, आप यहाँ पे पुट साइड की पोजीशंस को बना सकते हैं। और आपको दोस्तों जो एसएल लगाना है बीस हज़ार एक सौ पचास का एसएल लगाना है, उससे ज़्यादा बड़ा एसएल लगाने की जरूरत नहीं है। और आपको दोस्तों पहला जो टारगेट है यहाँ पे बीस हज़ार पचास और दोस्तों सेकंड टारगेट आपको बीस हज़ार तक के टारगेट्स ईजिली आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे गैप डाउन ओपन हो जाता है बीस हज़ार पचास के आसपास या फिर बीस हज़ार के आसपास, तो आपको क्या करना है, तो जैसे ही दोस्तों यहाँ पे मार्केट अगर बीस हज़ार के आसपास यहाँ पे गैप डाउन ओपन होता है तो आपको दोस्तों यहाँ पे पुल बैक का वेट करना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आज के दिन जो भी बायर्स और सेलर्स यहाँ पे पोजीशंस को होल्ड करके गए होंगे उनमें से सेलर्स को यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट होने वाला है। तो सेलर जैसे ही पोजीशन को अपनी स्क्वायर ऑफ करेंगे तो आपको एक अपसाइड का मोमेंटम जरूर देखने को मिलेगा। तो बीस हज़ार के लेवल पे दोस्तों आपको यहाँ पे एक बुलिश कैंडल का वेट करना है, जो कि 15 मिनट की कैंडल बुलिश बननी चाहिए। एंड आपको दोस्तों इसी कैंडल के ऊपर एंट्री करनी है और दोस्तों आपको इस कैंडल के नीचे यहाँ पे एसएल लगाना है, उससे ज़्यादा बड़ा एसएल लगाने की जरूरत नहीं है। और आपको दोस्तों यहाँ पे ईजिली, ईजिली आपको दोस्तों बीस हज़ार सौ तक के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। एंड दोस्तों अगर मार्केट इसके नीचे आता है तो फिर आपको दोस्तों इमीडिएटली अपनी पोजीशंस को एग्जिट भी करना होगा और दोस्तों फिर आप सभी को यहाँ पे डाउन साइड के मोमेंटम भी देखने को मिल सकते हैं। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।